तो देख सकते हम लोग आ चुके हैं नेक्ट सेशन जो है दोस्तो अभ्यास या अप्रेशन यह सेशन है इसे पहले मैंने छे सेशन करा दिया दोस्तो आप जदी नहीं देखें बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन यह अर्दवार्सिकांग के रूप में जो कुमार गौरब संग्लिप यह पुस्तर के दोस्तो आपको पता ही है तो इसे हमने फुल कंप्लीट कराने का नेड़ना लिया है दोस्तो इसमें आज जो है यह सात्मा संस यह टॉपिक चलना है दोस्तो ठीक है तो आए इस सेशन को कवर किया जाए ऑप्रेशन यह अभ्यास जिसको हम लें कह है कन कोंसे देशन के पीच होता दुस्तो अब न होता है भारत और प्रांस करनके है और दूसरा यह कौन सा कम करना एक कियमा शंसक्रान यह के डौई सब्सक्राइब दोनों देशों की जो है नौ से नाओं के बीच दूपक्षिय अभ्यास वर्स कब से सुरू हुआ है और 2021 में इसका नाम वारून पर गया यह दूपक्षिय अभ्यास का नाम वारून 2021 में परा नेक्स आईए कि अभ्यास साइक्लोन वन यह साइक्लोन वन क्या है दोस्तों इसके बारे में डेटेस देखते हैं कि 14 जन्वारी 2023 को यह राजास्थान के जैसल मेर में जो है भारतीय सेना और मिस्र की सेना के 20 बलों के बीच जो है साइक्लोन वन का नाम पहल सेना है उनको बीच में हुआ है नेक्स है कि अभ्यास चक्रवात वन जो है यह दोनों देशों के विशेस वलों को एक साजा मंच पर जो है लाने वाली अपनी तरह की पहला अभ्यास बना है देखिए एमपैक्स 2023 देखिए भारतीय नो सेना ने आंद्रपर्देश के आंद् सेना के साथ। सबसे वरात दूब पख्षिए जो है त्री सेवा उबहेचर अभ्यास ऐमपैक्स जो सत्रह से बाईश जन्वाइं दोहेटीश तक आयो जित कि आगये है प्रलै अभ्यास जो है प्रलै अभ्यास किस दिश के बीच है भारत वाईवसेना जो है भारतीय में परलाय अभ्यास का एवजन करेगा पुर्वी वायु कमान का मुख्याले जो है कहाँ पर सीलोंग में है जो भारती वायु सिना के अपने पांच परीचालन कमांडों में से एक है ट्रोपैक्स 2023 देखिए ट्रोपैक्स 2023 है भारती नौ सिना के प्रमुख समुंदरी अभ्यास है है ट्रोपैक्स 2023 का संस्क्रण वर्तमान में हिंद महासागर छेत्र में संपन हुआ है यह परिचालन अस्तर का अभ्यास जो है डिव वार्सी के रूप में आयोजित किया जाता है इसमें ना किवल सभी भारती नौ सिना इकाई बलकि भारतीय सिना भारतीय वायू सिना तथा तत्रक्षक सिनाओं को भी भागिदारी सामिल है इसमें ट्रोपैक्स जो 23 जो है दोस्तों 23 जन्वरी से 23 मार्स तक 3 महीने तक की अवधी में यह किया जाता है अभ्यास त्री सक् प्रहार देखिए त्री सक्ति प्रहार क्या है 21 जन्वड़ी से लेकर 31 जन्वड़ी 23 तक भारतिय सेना द्वारा पस्मिंग बंगाल में एक सयुग्द प्रसिक्षन अभ्यास जो है अभ्यास त्री सक्ति प्रहार आयोजन किया गया समापन जो है तीस्ता फिल्ड फाइरिंग में एकिकरित अगनी सकती अभ्यास के साथ हुआ है नेक्षाई ओप्रेशन दोस्त ओप्रेशन दोस्त किसके साथ है तो फरवाड़ी 23 को विदेश मंत्री एस जय संकर ने ओप्रेशन दोस्त के हिस्से के रूप में भारत द्वारत तुर्की और सिरिया के भुकम परभावी द विमान से खोज दल और बचाओ समाघरी पहुचाई गई थी संभावना सद भावना के बार में देकि लद्दाक में भारतिय सेना द्वारा और प्रेशन सत्भावना चलाएगे है इसके तहट भारतिय सेना जो है लद्दाक के दूर दरा छेत्र में रहने वाले बच्चों क जो है काल्याने कारी गतिवीदियो चला रही है जम्मु कस्मीर में सेना का जो है ओप्रेशन सद्भावना लोगों को कल्यान के लिए है तरकस अभ्यास देखिए संजुक्त रास्टिये सुरक्षा गार्ड यानि एन एस जी और संजुक्त रास्ट स्पेशन ओप्रेशन्स फोर्स द्वारा तरकस अभ्यास कायोजन चिन्नाई के तमिलाडू में किया गया तमिलाडू के चिन्नाई सर में किया गया यह जो है अभ्यास का छठा संसकरन है जो 16 जन्वरी से सुरू होकर 14 फरवरी 23 तेश को समाप्थ हुआ धर्म गारजियन अभ्यास 17 फरवरी से लेकर 2 मर्च तक यह भारत और जापान के बीच में धर्म गारजियन का अभ्यास चला है यह जापान के सिंगा परांद के जो है कैम्प इमाजू में संयूक्त सैने अभ्यास हुआ है धर्म गारजियन का चोथा संस्क्रण था कैमा संस्क्रण चोथा संस्क्रण था भारत और जपान के बीच में धर्म गारजियन होता है नेक्शन है कि भारत दुआरा किये गए सैने परिसिक्षन अभ्यासों के स्रिंखला में धर्म गारजियन अभ्यास जो जपान के साथ एक वार्षिक प्रसिक्षन है ये एक वर्सों पे होता है डास्टरलिक सैने प्रसिक्षन अभ्यास 20 फरवारी 2023 को भारत और उजबेकिस्तान के थल सेना के बीच जो है उतराखंड के पिथोड़ागड में दूई वार्षिक सैने प्रसिक्षन दास्टरलिक के चौथे संसकरन का सुभारम पांच मार्च को पांच मार्च तक चला है भारतिये पक्ष का प्रतिने तो पस्चमी कमान के हिसे के रूप में गड़वाल रैफल्स की जो है चौदवी बटालियन जबकि उजबेकिस्तान के प्रतिने तो थल सेना की उत्तर सेमी सैने टुकरी ने किया है वर्स 2019 में शुरू हुए इस प्रिसिक्षन अभ्यास का चौथा संसकरन है अंतरास्ट्री रक्षा प्रदर्शनी और नौसेना रक्षा प्रदर्शनी बीस परवाड़ी दो है तेस को भारतिये नौसेना पूत जो है सुमेधा नैब्डेक्स द अंतरास्ट्री रक्षा प्रदर्शनी में भाग लेने के लिए आबुदावी संयुक्त अरब अमिरात पहुंचा जो बीस से चौविस परवाड़ी दो है तेस तक आयोजित किया गाई है नेक्स्ट है डेजर्ड फ्लाउग एट एक्सरसाइज डेजर्ड फ्लाउग eight exercise जो है sacrificed परवाड़ी से लेकर 17 मार्च दो है तेस तक यह exercise डेजर्ड फ्लाउग eight के भाग लेने के लिए 110 वायू यो दाउ वाली एक भारतिये वायू सेना के टुक्री पांच यल सीए के साथ संयुक्त अरवा मिडात के जो है अल अल धफड़ा एयर बेस पर आयोजित किया गये है एक साइज जो है दुस्तों डिजर्ट फ्लाइग एक बहु पक्षी हवाई अभ्यास है जिसमें यूए फ्रांस कुए अस्टेलिया यूके बहरीन मुरक्को इस्पेन खोडिया ग रॉयल एयर फोर्स के जो है बैडिंग्टन एयर बेस में कोब्रा वरियर अभ्यास का आयोजन हुआ यहां बहु पक्षी वायूस वायू अभ्यास है जिसमें फिनलेंड स्वीडियन दक्षिन अफुडिका संजुक्त राज्य अमेरिका वायू सेनाय ने भाग लिया है सुन है सिन् ने मैतरी अभ्यास कीह और यह अभ्यास भारत और जापान सैन अभ्यास से धर्म-गारजियन के साथ साथ आयूजित किया गया है 13.ハワ Integration 223 से 02.23 mitts कोया है फ्रिंजेक्स 2023 या फ्रिंजेक्स 2023 क्या है तो 7 मार्च से 8 मार्च तक चला भारत और फ्रांस के बीच या पहला समयूद सेन्य अभ्यास है फ्रिंजेक्स 2023 के तिर्वनन पूरम के पैगोडा सेन्य स्टेशन में आयुजित किया गया यह अभ्यास मानुए सहायता और आपदा र MPX भारतिय नौसेना ने भागिदारी की है INS सहादरी जहाज ने 11 मार्च 22 को औरब सागर में जपान की जो है मैरी टाइम सेल्फ डिफेंट फोर्स को आकी जूकी स्रेनी में विद्वनसक यूदपोत जे एस सुजुकी जो है सुजुद्सुकी के साथ नौसेन ने अभ्यास किया है ला पेरोष अभ्यास ला पेरोष अभ्यास के है तो है जेह बहु पक्षी अभ्यास ला पेरोष तीस्रा संसकरन 14 से 13 से 14 मार्च 22 हुआ हिंद महसागर श्यत में आउजित किया गया है इस संसकरन में United States Navy Australia France और भारती सेना और जपानी सेना ने इसमें भाग लिए है यह दूपक्षिये अभ्यास है लापेरोस फ्रांस नौ सेना द्वारा आयोजीत होता है बोल्ड कुरू छेत्र अभ्यास सिंगापूर सेना और भारती सेना ने भारत के जोदपूर मिलिटरी अस्टेशन में समुंदरी ड्रोन समुंदरी ड्राइगन द्वारती नौ सेना ने अमेरिकी नवी द्वारा आयोजीत समनवित पहु पर्स से जो है प्रभात्य थल सेना ने पुर्वी छेत्र में एक मल्टी डोमेन एयरलैंड एकस्साइज भायू प्रहार नामक छानवे घंटागा संजुनोंत अभ्यास किया है कितने गंटे का 96 गंटागा किया है इस अभ्यास का उदेश से वायू और भूमी बलो का उपियो करके बहुत डोमें संचालन में जो है तालमेल हासिल करने की योजना को विक्षित करना है अफिंडेक्स 23 अभ्यास यह जो है 23 में स्रिलांका और भारत के डियूपक्षी अभ्यास स्रिल्लैनद एक्स एसली नेक्स 23 का जो है दसमा संस्क्रण कोलमबो में आएज़ित किया यह दो चरण में आएज़ित होता है बंदरगाह चरण और समुद्री चरण में पहला पंडुबी रोधी अभ्यास दक्षिन कोडिया अमेरिका जापान की नौसेनाव का पहला पंडुबी रोधी अभ्यास सुरू हुआ है यह तीन देसो का साथ वर्स में इस तरह का पहला प्रस्रिक्षन होगा दक्षिन कोडिया को जेजू के दक्षिन दूप में आंतारास्ट्री जल्चेतर समुंदरी अभ्यास किया गया है राइफल लराकु जेट फ्रांस में एक सैनने अभ्यास में भाग लिया है या भारती राफेल जेट के लिए पहला स्वदेशी दोर रहा है इस अभ्यास में गुल्डन एरो एस्क्वाइडरन ने भाग लिया है और यंट तेश में भाग लेने के लिए अप्रेल के मद राफेल फ्रांस पहुंचे हुए है यहां अभ्यास फर्वाडी में सुरू हुआ और माई की सुरुआत तक समात हो गया औरियन तेश जो है अप्रेशन फोर रेलिजियंट इंटर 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 आप्रेबल थाई इटेंटिसिटी कमबाक्ट औरियंटेड एंड इनोवेटिव आर्म्स फोर्ट्स जो है रूस यूक्रेन यूदि की छाया में रहने बाला ए इक बड़े पैमाने का सैने फड़े सिक्षन ड्रील है और इसे भविस्य में संभावित संगर्ज की तैयारी के लिए रूप में वर्णित किया गया है कोप इंडिया लराकू प्रसेक्षन अभ्यास दसे 21 अप्रिल 23 तक जो है अमेरिका और भारतिय वायू सेना के द्वाराप पश्चिम बंगाल के कलाई कुंडा एयर बेस में कोप इंडिया लराकू प्रसेक्षन अभ्यास का योजन किया है इस आउजन में जपान परवेचक पांच अप्रिल दो है तेज को अंडमार निकोबार कमांड जो भारत की एक त्री सेवा इकाई है ने अभ्यास कवच नामक एक सहयोगी सेने अभ्यास आउजित किया है अंडमार और निकोबार का मुख्याले कहा है पोर्ट बलेयर पिछला वर्स जन्वारी 2021 में आउजित किय यह अमेरिका और फिलिपिन्स ने अपना वार्सरी वर्स चुझा चिह ने मैं अउजित किया गेए अन्टराष यह और परिवर्तन आउजित किया हैं परवर्तन परवर्तन ने साइबर अपराधों के साथ लोग पढ़िए एक विसाल हाडवेब जो है मार्केट प्लेस वा साइबर क्राइम सैट जो है जैनेसिस मार्केट को जब्त कर लिया है जिसे ओप्रेशन कुकी मौन्स्टर करार दिया गया है सत्रह देश ओप्रेशन में सामिल है जिसमें नेत्यूत एफ बी आई कर रहा है और डच नेशनल पुलिस ने किया है इसके पर नाम सुरूप लगभग 120 गिरफताडियां 200 से अधिक होजे हुई है ऑप्रेशन कावेरी यह 24 अप्रिल है 23 को विदेश मंद्री एस जय संकर यूद गरस्त सुडान में अपने भारतिय नागरी को आपस लाने के लिए ऑप्रेशन कावेरी की शुरू की है भारती दुताबाद की जो है ब्यवसाइड के अनुसार सुडान में लगवग अठाई सो भारती नागरिक रहते हैं खार्तूम और सुडान के अन्य जो है 15 अप्रिल को संगर्स शुरू हुआ अपतिय सुरक्षा अभ्यास प्रस्थान अब 30 सुरक्षा अभ्यास जो है प्रस्थान भारती नो सेना अन्य रक्षा राज्य और नागरिक अजन्सी ने एक समन्वित अभ्यास जो है प्रस्थान आयोजित किया है 6 प्रिल जो है 23 को यह अभ्यास महराष्ट के मुंबाई में अब 30 विकास श्यत में आयोजित किया गया है भारतिय नो सेना दौरा परतिक 6 महिना में अब 30 सुरक्षा अभ्यास प्रस्थान का आयोजन किया जाता है लेक्त है एनि ओचस 23 भारतिय वाईू सेना ने हेलनिक वाईू सेना जो है ग्रिस द्वारा अयोजित एक बहु राश्टी वाईू अभ्यास है एनि ओचस 23 जो है अभ्यास में भाग लिया है इस अभ्यास का तिसरा संस्करन 24 अप्रिल 23 से लेकर 4 मई 22 तक ग्रिस के जो है अडरिवीडा एयर बस पे आयोजित किया गया है लॉक्ट सिल्ड 22 नाटो सहयोगी और साजेदार देश जो है तेलिन एस्टोनिया और नाटो सहकारी साइबर डिफेंस सेंटर फॉर एक्सिलेंस द्वारा आयोजित वार्सिक अभ्यास जो है लॉक्ट सिल्ड 22 का संस्करन में भाग लिया है 18 से 21 अप्रिल तक आयोजित किया गया इस अभ्यास में 38 देश के 3000 से अधिक प्रति भागी ने भाग लिया लॉक्ट सिल्ड बिस्व का सबसे बारा साइबर रक्षा अभ्यास है नाटो की असापना अप्रिल 49 में वासिंटन डिसी सन्यूक्त राज अमेरिका में की गई इसके मुख्याले ब्रुसेल्स बेल्जिया में पढ़ता है अजय वारियर अजय वारियर 22 27 अप्रिल से लेकर 11 माई 23 तक भारत और उउनाइटे किंडम के बीच सन्यूक्त सैन अभ्यास अजय वारियर 23 का सत्मा संस्क्रन सेलिबरिटी प्लेनेंस यूनाइटे किंडम में आयोजित किया गया इस अभ्यास में जो है दो रोयल गोर्खा राइफल्स के सैनिक और बिहार रेजिमेंट के भारती सेना ने भारती सेना के सैनिक सैने अभ्यास में भाग लिया यह दूई वर्सिक प्रसिक्षन कारेकरम है आसियान भारत समुद्री अभ्यास दो से चार मई दोया तेईस भारत और आसियान जो है दक्षिनपूर्व एसियाई रास्ट संग जो है सैन ने सैयोग के विश्तार में पहला आसियान भारत समुद्री अभ्यास का थारबर चरण चांगी नोसेना बस जो है सिंगापूर मे और समुद्री चरण जो है साथ से आठ माई दो है तेश तक चीन सागर में आयोजित किया गया है यह जो आसियान भारती समुद्र अभ्यास तो है तेश के साथ भारत आसियान के साथ समुद्री अभ्यास आयोजित करने वाला रूस चीन और अमेरिका एक बाद चोथा असियान समवाद भागिदारी बन गया है इंडो थाई कॉर्परेट तीन से दस मैं तो है तेज तक भारती नौसेना और रोयल रोयल थाई नौसेना के बीद भारत थाईलेंड समन में गस्ती जो है इंडो थाई कॉर्परेट का 35 संस्क्रण आयजुद किया गया भारती नौसेना जहाद जो है एन एस एन आई एन एस के सरी थाई जो है मैजेस्टीज सीप सैबूरी ने समुद्र गस्ती वीमानों के साथ अंडमान सागर में भाग लिया है यह दो वर्सों पे होने वाला समन में गस्त है भारती नौसेना और रोयल थाई नौसेना दौहएब पांच में अंतराश्टी समुद्र सीमा के साथ यह कॉर्परेट कर रही है समुन्दरि सक्ति 2023, यहां 2023 में माई में हुआ है भारत और इंड़ोनेसिया एक बीच हुआ है चौथा दुपक्षियए था, यह समुन्दरि सक्ति 23, यहां इंड़ोनेसिया में आयुज़ित हुआ है यसका कल ayr़ topics 2018 में दुपक्षियवःस में किया गया था और समुंद्री सक्ती तीसरा संस्करन या सुन्डा जल्डमरुमद में आयोजित किया गया था नेक्ष्ट है जल राहत अभ्यास भारती सिना के जो है गजराज कोर ने हाली में असम में मानस नदी पर हग्रामा पुल पर जल राहत नामक एक संयुक्त बाढ़ राहत अभ्यास आयोजित किया है इस अभ्यास का उद्दे से बाढ़ राहत कारियों में सामिल कई एजेंसी के बीच समनमय को बढ़ाना है नेक्स्ट आपरेशन गोल्डन और्ब यह चो मैद होया तेश को युनाइटे किंडम के जो है चालिसवे समराट के रूप में राजा चाल्स तिर्तिये को जो सतर वर्स से अधिक उम्रिका इंतिजार कर रहे है भाव राजय विशेक समारो जो है वेंस मिंटर एबे में आयुजित किया गया इनका यह ओपरेशन गुल्डन आर्प इससे समधित है राजय विशेक समधित है इस दोरान जो है रानी कैमिला के साथ राजा का विशेक किया गया जो यह बता दें सैमुल एस्ट्रेचन नाम के एक जो है 14 वर्सिय साही चैपल ने राजा का स्वागत किया चार्ल्स को जो है कैंट बरी के आर्क बिप्स जस्टिन वेली दोरा आयुजित एक पवित्र धार्मिक समारो में ताज पहनाया गया इस समारो को अप्रेशन गोल्डन आर्प नाम दिया गया बुलंद भारत अभ अभ्यास जो है भारतिय सेना द्वारा अरुनाचल परदेश में मांडला हाई अल्टिट्यूड फाइरिंग रेंज उचाई वाले छेत्र में नकली यूद की स्थिती का पड़े सिक्षन करने के लिए बुलंद भारत एक एकी किरित निगरानी और ग्लोबल और गोला बारी परसिक्षन अभ्यास का आयोजन किया है भारती सेना की जो है गजराज कोड आर्ट लड़ी इंफैंट्री ससस्त्र सीमा बल एसेस बी जो है भारत इबट सीमा पूलिस जो है आई टी विपी और विसेस बलो द्वारा विनास को अधिक्तम करने के लिए एकी किरित निगरानी कारे प्रसिक्षण के लिए अयोज़ित किया गया है प्रजैक्ट संजै क्या है भारत्य सेना जो है ओटो मेसं तकनीकी को आत्म साथ करने के दिशा में एक बड़ा प्रयास कर रही है जो भारती सेना के कमांडरों का वास्तुईक समय में परिचालन प्रसासनीक और प्रवंद की छेत्र में प्रवंद की छेत्रों सहित अपने कारे के सभी छेत्रों में सुरक्षित सुचना प्रवित्थ प्राप्त करने में मजबूती करेगी S.A.M.A. S.A.M.A. को पहली बार जुन 223 में सेना की उत्री कमान में चालू किया गया भारती सेना दिसंबर 2025 तक फिल्ड फॉर्मेशन के लिए कई निगरानी केंद्रों को डिलेवरी के लिए B.I.L. गाजियाबाद के साथ एक अनुबंध परहांस्ताक्षर करने की परकडिया में है एक से ओप्रेशन करूना 18 माई को भारत ने चकरवात मोचा से परभावित मैनमार के लोगों को लिए सहायता के लिए ओप्रेशन करूना के शुरुआत किया ओप्रेशन करूना के तहत भारती नो सेना के चार जहाजे मैनमार पहुंची ओप्रेशन ध्वास्त यह 17 मईद होय तेश को अपरेशन धुवस्त के तहट जो है रास्टिय जाच एजेंसी ने पंजाब और हरियाना पुलिस के सहयोग से 6 राजजियों और 2 केनर सासित परदेश तीन सो चौबिस हस्तानों पर छापा मारा गे है अपरेशन धुवस्त के तहट यह रास्टिय जाच एजेंसी ने आतंकवादियों गैंक्स्टरों वर ड्रग तसकरों को आपस में जूरका नेटवर्क को लंबित करने और अपरेशन धुवस्त नामक रास्ट व्यापी अभ्यान चलाया है इस ऑपरेशन में पाकिस्तान और कैनाडा सहित अन्य देशों में इस्तित नसीले पदार्थ के तसक्री और अतंकवादियों के साथ सहयोग करने वाले कटर गिरोहियों से जूरे हथियार आपूर्ति करता हो फाइनेंसरों आदी रसत प्राप्त करता हो हावला अपरेटरों को लक्षित किया गया है अल मुहेद अल हिंदी तेज यह 21-25 मैं तेज को भारतिय नौ सेना और रोयल साओधी नौ सेना बालू के बीच दूपक्षिय नौ सेनिक अभ्यास का दूसरा संस्क्रन यह किया गया है और यह साओधी आरब में आवजित किया गया है इस अभ्यास का पहला संस्क्रन 14 अगस 2021 में किया गया था यह भी सौदी आरब में किया गया था टाइगर सार्क चालिस यह क्या है तो 21 माई 23 को संयुक्त बंगलादेश अमेरिकी संय अभ्यास टाइगर सार्क पोर जो है चट ग्राम के जो है बी एनेस नार्विक में सुरू किया है बंगलादेश और अमेरिका ने यहां अभ्यास जो है 15 जुन को समाप्त हुआ है इसका उद्यस से जो है द सेना के जो है सब्त सक्ती कमार्ड ने राजस्तान पंजाब पश्चिमी सेनाओं में सुदर्शन सक्त दुहत्तेश शुरू किया है यह अभ्यास नेटवर्क केंदरित जो है वाता बरन में परिचालन योजनाओं को मानने करने के लिए दिजाइन किया गया था मेरी लाइफ मेरा स्वक्ष सहर अभ्यान या चोई केंदरिये अवास त्यम सहरी कारियों की मंतरी जो हरदीप एस पूरी ने 15 मई 2-20 को नई दिली में मेरी लाइफ मेरा स्वक्ष सहर अभ्यान को सुरू की है इस उद्दे से सहरों से कच्रा कम करना और उसे री यूज करने तथा उसे नवी करने यानि रिसाइकल यानि आर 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 करने के लिए एकल संग्रह केंद्र अस्थापित करना है नेक्स है NCC कैड़ेट का जो है 85 मा परवत रोहन अभ्यान शुरू या 17 माई दो है 23 को हुआ है या 85 परवत रोही जो है अभ्यान दल में जंडी दिखाकर रवाना किये गए है हिमाचल परदेश में माउंट यूनूस के लिए जो है NCC परवत रोहन अभ्यान दल जो है 4 अधिकारी और 10 जो है पियाई करमचारी और 18 जिन में 11 लड़कियां सामिल है और सात लड़के वर्स 11 लड़किया इस टोटल में सामिल है वर्स 1970 में सुरू हुए 85 अभ्यान है या दल हिमाचल परदेश के लहोर जिले में इस्तित माउंट यूनूस को फतह करेगी आर्किक जो है चैलेंज एक्सरसाइज संदी नाटो देशों से बने अपने सबसे नए सदा से फिनलेंड की रक्षा के इपड़ती गया के लिए 29 से 9 जुन तक जो है आर्किक चैलेंज एक्सरसाइज के शुरू किया इस अभ्यास में पहली बार में जबानी की है इस वर्स आर्किक चैलेंज एक्सरसाइज दो है संसक्रान जीन फिनलेंड नार्वे शविडन एक साता आयोजित किया गए है इस इस आयोजित जो है उत्री फिनलेंड के जो है रोवाँ रोवां जारवी में उरोप के सबसे बरे तुप खाने जो है प्रसेक्शन मैदान में किया गया फिनलेंड अप्चारिक रूप History में न बाग नाटो सदसे बनने के उमिद करता है एक था अभ्यास चार जुन से तीन जुलाई दो है तेश में भारतिये नव सेना के जो है गोता खोर और मरीन कमांडर अभ्यास जो है एक था के चट्थे संसक्रन में भाग लेने के लिए मालदिव में है यह अभ्यास भारत और एक बारसी का अभ्यास है इसका उदेश जो है ड्राइंग और डाइविंग और एस्पेशल जो है एस्पेशल ओप्रेशन इन इंटर इंटर ओप्रेविलिटी को बढ़ाना है इसे पहले पाचमा संस्क्रन सितंबर 2022 में 3 अक्टूबर 2022 में आयुजित किया गया था ओप्रेश सेना ने आतंकवादी नेता जनरल सिंग भिर रावले और उनके अनुयायों को बाहर निकालने के लिए स्वण मंदिर पर धावा बोल दिया था ओप्रेशन ब्लू स्टार जून 1984 में अमरिसर पंजाब के स्वण मंदिर में चलाए गया जो एक भारतिय सेना का ओप्रेशन थ जो है अलगावादी खालेस्तान अंदोलन भारत और विदेश में जोरो पर रहा था एयर डिफेंस दो हजात थेईस हवाई अभ्यास आईयर डिफेंस जर्मानी के नाटो के इतिहास में सबसे बरे हवाई अभ्यास एयर डिफेंस थेईस का योजन किया गया है यह 12-24 जून तक किया गया है यह जो एयर डिफेंस तेईस अभ्यास जो 25 देशों के 10,000 परतिभागी 250 विवान ने इसमें सामिल हुए है इस अभ्यास में विविन वायू रक्षा और वायू अंतर जो है विशायों पर केंदित रहा है जिसमें सामिल है हवाई छेत्र निगरानी और निय करना इसका जो है शुरुआ 2018 में जर्मानी के दोरा किया गया था पहला समुंद्री पहला जो है समुंद्री साजेदारी अभ्यास यह साथ जुन को हुआ भारत और फ्रांस संयुक्त अरब अमिरात समुंद्री अभ्यास के पहला संस्क्रण ओमान की इखारी में सुरू दो दिनों के लिए ते जो है निधारित अभ्यास के पहले अभ्यास का उद्यस से दोनों और सिनीकों के बीच त्री पक्षी सहयों को बढ़ाना और समुंद्री वातावरन में परियवरन जो है परांपरिक और गयर परांपरिक खत्रों को दूर करने के उपायों को अपनान के रूप में 35 से अधिक विमानों को सामिल करते हुए एक बड़े पैमाने पर ऑप्रेशन किया है यह नौसेना की परिचालंच हम तक के अब तक के सबसे महत्पून परदसन में से एक था ऐसे समय में आता है कि जब हिंद महासागर में जो है चीनी परवेश बढ़ रहा है नौसेना अभ्यास को मोडो क्या है तो आसियान देश में भारतिये नौसेना के तैनाती के हिस्से के रूप में आई एने सत्पूरा ने पांट से आठ जुन्दुएद देश तक इंडोनेसिया के इंडोनेसिया के मकारस में निर्धारित बहुप पच्चिये नौसेना अभ्यास जो है को मोडो MNE के तैस के जो है चोथे संस्क्रण में भाग लिया है वर्ष 12-14 में इसकी अस्थापना होती है एक्यूवेरियन सैन्य अभ्यास क्या है यह जो है एक से यह जो 14-14 जुन 23 तक भारतिय सेना और माल्दिय राष्टिय रक्षा बल के बीच जो है संयुक्त सैन्य अभ्यास एक्स क्यूवेरियन का बारमा संस्क्रण किया गया एक्स क्यूवेरियन का बारमा संस्क्रण किया गया भारतिय सेना और तथा माल्दिय रक् फ्रेंड्स या भारत और माल्दियू के वैकल्पिक रूप से आयोजित एक दूपक्षिय वार्सिक अभ्यास है तो वैसे हम लोग ने अभ्यास को कंप्लेट किया फिर वाम लोग मिलते हैं नेक्स चेस्टन में